ओम शांति। कुछ घड़ियों के लिए स्वचिंतन करते हैं। अपने शरीर को बिल्कुल स्थिर रखते हुए अपने बुद्धि योग को देखें। इस घड़ी मेरी बुद्धि का योग कनेक्शन कहाँ कहाँ जुड़ा हुआ है। अतीत की किसी घटना से, वर्तमान कहीं और हो रही किसी घटना से, या कोई भविष्य में आने वाली घटना से, कहाँ है मेरा बुद्धि योग? अपनी बुद्धि को वहाँ से निकालते हुए धीरे धीरे स्वयं पर ले आए। अंदर की तरफ मोड़ दें बुद्धि को और अपने चिंतन में अपने आप को ले आए। मैं आत्मा एक छोटी सी बिंदी हूँ, दिन भर सोचने वाली, मैं और मेरा करने वाली मैं आत्मा हूँ। देखें कैसे एक छोटा सा सितारा आंखों के पीछे बैठकर दिन रात सोच रचना कर रही है। कुछ देर अपना ध्यान स्वयं पर रखें, देखें अपने सुंदर स्वरूप को। मैं एक सितारे की तरह बहुत सुंदर हूँ।
कितनी छोटी हूँ मैं। दिन रात मैं मेरे के चक्कर में कितना इधर उधर भटकती हूँ और हूँ कितनी छोटी, एक छोटा सा पॉइंट हूँ। क्या चाहिए मुझे? कुछ भी तो नहीं। इतनी छोटी, दिव्य, शाश्वत, सुंदर सितारा हूँ। देह अभिमान के चक्कर में धक्के खाते खाते मेरा क्या हाल हो गया है। अब अचरज लगता है कि हूँ मैं मात्र इतनी छोटी, कोई ज़रूरत नहीं मेरी, कुछ नहीं चाहिए, कुछ खोने का डर नहीं है। अजर अमर अविनाशी हूँ मैं। किस बात की चिंता है, किस बात की फिक्र है। अपनी स्वस्थिति को देखिए, कितनी सुंदर, कितनी शांत स्थिति है। मैं आत्मा कितनी शांत हूँ, कितनी सुख स्वरूप हूँ। कुछ देर अपना ध्यान स्वयं पर केंद्रित कर स्वयं की सुंदरता, दिव्यता, शांति को अनुभव करें। ओम शांति। हमने स्वयं को जाना और ये भी समझा कि मेरा वास्तविक परिचय यही है कि मैं एक आत्मा हूँ।
आज तक अपने आप को स्त्री, पुरुष, इंजीनियर, डॉक्टर, बिजनेसमैन, ना, छोटा, बड़ा, मध्यम वर्गीय या मध्यम आयु वाला, या बहुत सारी बातों के साथ हम अपने अस्तित्व को जोड़ते थे। अब हमें परमात्मा के द्वारा अपना असली परिचय मिला। तो आइडेंटिटी क्राइसिस, अगर हम इस बात को समझ जाएं, रियलाइज़ कर लें कि मैं आत्मा हूँ, तो मेरा आइडेंटिटी क्राइसिस ख़त्म हो जाएगा। ये जो अस्तित्व को इधर उधर हम ढूंढ रहे हैं, वो अस्तित्व की खोज, वो भटकना ख़त्म हो जाएगा। अगर समझ लें मैं आत्मा हूँ और अपनी शांति, खुशी, प्रेम की शक्ति को इस आइडेंटिटी क्राइसिस के पीछे ना गंवाएं। पूरे दिन इस अस्तित्व की जंग में हम अपनी शांति, खुशी को गंवाते जा रहे हैं और असलियत यही है कि हमारा अस्तित्व हमारी शांति, खुशी, प्रेम की शक्ति से है। तो जितना जितना हम इस बात को समझते जाएंगे, उतना वो जो लॉस है वो ख़त्म करते जाएंगे और अपनी स्वस्थिति में स्थित हो जाएंगे। दूसरा, कल से हमने ये समझना शुरू किया कि सचमुच मेरा कौन है। देखो, रिसर्च कहती है कि आज डिप्रेशन का 80% जो केसेस होते हैं उसके पीछे कारण है संबंध, ना, रिलेशनशिप्स। अब आप देखो, कहाँ तो हम ये सोचते थे कि रिलेशनशिप बनेंगे, कोई लोग हमारे जीवन में होंगे तो हमारे जीवन की क्वालिटी, उसका अनुभव बेहतर बनेगा, सुखदाई बनेगा। लेकिन हुआ क्या, हो गया ये कि आज हम कहते हैं संबंधों के कारण तनाव है, संबंधों के कारण डिप्रेशन हो रहा है। क्यों? क्योंकि संबंधों में जो एक्सपेक्टेशन रख रहे हैं वो पूरी नहीं हो रही। अब ये जो एक्सपेक्टेशन हम संबंधों से रख रहे हैं वो पूरी होनी भी नहीं है वहाँ से। जैसे हमने समझा हमारा अस्तित्व बाहर नहीं है, बाहर ढूंढने से हमेशा अस्तित्व की खोज रहेगी, कभी भी अपनी अस्तित्व में टिकने का जो सुख है वो नहीं प्राप्त होगा। ऐसे ही हम संबंधों को ढूंढ देहधारियों में रहे हैं कि शरीर में जो ये इस आसपास आत्माएं हैं जिनको आप माता पिता, बच्चे, पत्नी, सखा, बंधु कहते हैं, वो हमें सुख देंगे, लेकिन वास्तविकता में वो हमारे को सुख देने के लिए बंधायमान नहीं है।
वो सब आत्माएं हैं, हमारी ही तरह वो भी ढूंढ रहे हैं। तो जो खुद ढूंढ रहा है वो मुझे सुखी कैसे करेगा, है ना। जो सुखी होगा वो सुखी करेगा ना। जो खुद शांति सुख के लिए भटक रहा है वो कैसे मुझे खुश करेगा। आज की विडंबना ही यही है कि हर व्यक्ति सोचता है दूसरा मुझे सुख देगा, लेकिन दूसरा तो तब देगा ना जब उसके पास होगा। और अगर उसके पास होगा तो वो आपके पास क्यों आया है, वो भी ढूंढते हुए ही आया है। तो इसीलिए अब हम समझने की कोशिश करेंगे कि हमारा वास्तविक संबंध किससे है। तो जैसे हमने कल समझा कि भगवान से या परमात्मा से हमारे सर्व संबंध है और यही ट्रूथ है। जब हम अपने को आत्मा समझ परमात्मा को याद करेंगे तो हमें सुख मिलेगा। आज तक हम क्या समझते थे कि परमात्मा से संबंध नहीं है, परमात्मा एक साधन है, है ना। हम परमात्मा के पास जाते थे और परमात्मा वो साधन है जो हमें वो सब कुछ प्राप्त करे कराएंगे जो हमें सुख के लिए चाहिए, है ना। और इसीलिए हम परमात्मा को याद नहीं करते थे, उनसे फ़रियाद करते थे। आप याद और फ़रियाद में अंतर जानते हैं? फ़रियाद, अगर हम फ़रियाद करते हैं तो हम हमेशा याचक रहते हैं, वो हमेशा भगवान रहते हैं। और हम कहेंगे मैं मूर्ख फल कामी, मैं सेवक तुम स्वामी, मैं नीच हूँ पापी हूँ, आप सर्वशक्तिवान हैं, है ना, और आप मुझे अब ये दीजिए। लेकिन जब हम याद करते हैं तो याद करने के लिए दो इक्वल लोग चाहिए, याद करने के लिए संबंध चाहिए। और जिससे हमारा संबंध होता है हम उसे याद करते हैं संबंध के आधार से, तो हम उसके जैसे बनते जाते हैं। ठीक है, तो हम आज तक जो कर रहे थे भगवान को, उसे क्या कहेंगे, वो फ़रियाद थी। और अब हमें क्या करना है, उसको याद करना है। अब जब हम याद करते हैं किसी को तो आपको उसको याद करने के लिए पूरा परिचय चाहिए उनका, है ना। जैसे अगर मैं आपको कहूँ कि आप अनीता जी को याद कीजिए, तो अगर आप किसी अनीता बहन को जानते हैं तो आप याद करेंगे।
और अगर मैं आपको कहूँ मिस्टर पीटर को याद कीजिए, आप मिस्टर पीटर को आप नहीं जानते हैं तो आप याद कैसे करेंगे, है ना। तो पहले तो आपको परिचय चाहिए, है ना। जब मैं कहूँगी एप्पल तो एप्पल का चित्र आएगा, एप्पल की क्वालिटीज़ आपकी आंखों के सामने आएंगी। क्यों? आपको एप्पल क्या है उसका वास्तविक परिचय है। अगर परिचय नहीं है तो आप याद कैसे करेंगे, है ना। इसीलिए भगवान को क्या करते थे, भगवान का नाम लेते हैं, है ना। हम कहेंगे राम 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 या है ना शिव शिव कहेंगे, तो सिर्फ नाम लेते हैं क्योंकि हमें पूरा परिचय नहीं है, वो कौन है, कैसे है, स्वरूप क्या है। और फिर सब अलग-अलग बात कहते हैं ना, सबका अपना डेफिनेशन है, अपना परिचय है। हिंदुइज्म में कहेंगे श्री राम है, श्री कृष्ण है, इस्लाम वाले कहेंगे मोहम्मद है, इब्राहिम है, या क्रिश्चियन होगा तो कहेंगे जीसस है, सिख होंगे तो कहेंगे गुरु नानक देव जी हैं। तो हमारे को परिचय पर भी क्लैरिटी नहीं है या हम एग्री नहीं करते एक परिचय पर, है ना। इसीलिए हम लोग क्या करते हैं कि भगवान से कुछ प्राप्त करने से ज़्यादा अपने भगवान को सिद्ध करने में बहुत एनर्जी लगा देते हैं, है ना, कि मेरा वाला भगवान राइट है। मैं आपको एक छोटी सी आ, बात बताती हूँ। हाँ, मैं एक बार हरिद्वार गई, अभी कुछ पाँच छः सालों पहले की बात है। तो वहाँ जो दुकानें होती हैं तो वहाँ पर बहुत अच्छे शिवलिंग मिलते हैं और बहुत अच्छा वहाँ पर वो जो भी पूजा की सामग्री और वो घंटे और सब कुछ बहुत अच्छे मिलते हैं वहाँ। तो हम लोग वहाँ एक दुकान में घुसे और वहाँ हम शिवलिंग देख रहे थे। तो मैंने यही ड्रेस पहनी हुई थी, तो वो जो दुकानदार था वो बातें करने लगा, फिर मुझे पूछने लगा आप क्या करते हैं, आप आ, क्या ये ड्रेस क्यों पहनी आपने। तो फिर मैंने उनको बताया कि हम लोग Brahma Kumaris हैं और हम आत्मा परमात्मा का ज्ञान देते हैं। तो वो बहुत खुश हो गया। फिर वो मुझे कहता है कि मुझे बहुत अच्छा लगा जान के कि आप धर्म की रक्षा करते हैं। तो मैंने उसको देखा, फिर मैंने उसको पूछा धर्म की रक्षा हम करेंगे या धर्म हमारी रक्षा करेगा? तो फिर कहता है कि नहीं जी, अब तो हम ही धर्म की रक्षा कर रहे हैं क्योंकि धर्म को इतना खतरा हो गया है। तो फिर मैंने कहा नहीं, ये तो उल्टा होना चाहिए ना, धर्म मनुष्य की रक्षा करेगा, क्योंकि कहते हैं ना धर्म में शक्ति होती है, रिलीजन इज माइट। तो जो धर्म की शक्ति से हमारी रक्षा होनी चाहिए ना, हमारे पास तो आत्मिक शक्ति खत्म होती जा रही है, हम धर्म से शक्ति लेंगे या धर्म को हम शक्ति देंगे? तो फिर वो बहुत हंसा, फिर कहता है मैं तो ऐसा ही अभी समझता हूँ, आगे अगर आप बताएंगे तो। फिर उसके साथ मैंने थोड़ी बातें की और थोड़ा उसको परिचय दिया।
तो आप देखो कि आजकल हम क्या सोचते हैं कि हमारा वाला भगवान राइट है, इसी को प्रूव करने में हमें टाइम एनर्जी लगानी है, और भगवान से शक्ति लेना या संबंध बनाना वहाँ तक हमारी बात ही नहीं जाती। या हम ज़्यादा से ज़्यादा जो हमारे रिचुअल हैं उनको ऑब्ज़र्व कर लेते हैं, व्रत त्योहार जो है उनको मना लेते हैं, उससे ज़्यादा हमारा भगवान के साथ कोई खास संबंध नहीं है, है ना। और मुसीबत के समय में हम कहते हैं कि आप क्यों नहीं दे, आप बैठे बैठे देख रहे हैं, आप कुछ करते क्यों नहीं, या आप क्यों नहीं समझते कि इतनी प्रॉब्लम है, आपको कुछ करना चाहिए। तो उनको डायरेक्शन भी थोड़े बहुत दे देते हैं कि आपको पता नहीं चल रहा कि आपको इंटरवीन करना चाहिए और आप नहीं कर रहे। तो इतना ही हमारा जो परिचय है भगवान के साथ है। तो पहले तो किसी के साथ संबंध रखने के लिए हमें उसका पूरा परिचय चाहिए। अब परिचय में छह बातें आती हैं। किसी के भी परिचय में छह बातें आती हैं। नाम, रूप, वो कैसे दिखते हैं, राइट, एड्रेस, कहाँ रहते हैं। चौथी बात, उनके गुण क्या हैं, वो क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं, उनकी ऑक्यूपेशन। और छठी बात, उनके साथ हमारा संबंध क्या है। नाम, रूप, एड्रेस, गुण, ऑक्यूपेशन और उनके साथ हमारा संबंध क्या है। ये छह बातें परिचय में आती हैं। और अगर ये छह बातें हमें किसी के बारे में नहीं पता तो हम उनके उनको याद नहीं कर सकते, क्योंकि हमारे पास उनके बारे में संपूर्ण जानकारी नहीं है। अब आप देखो, कहते हैं भगवान एक है, है ना। अभी आपको आज तक उस एक भगवान का परिचय नहीं मिला होगा, क्योंकि हम सुनते हैं वो अनेक हैं, है ना, हर एक कहता है मेरा वाला अलग है। लेकिन उसके बाद भी हम इंट्यूटिवली, अगर मैं आपको पूछूं आपको क्या बात ठीक लगती है, भगवान अनेक है या एक है, तो आप कहेंगे मुझे एक है ही बात ठीक लगती है ना। तो भगवान एक है तो उसका एक नाम होगा, एक रूप होगा, एक डेफिनेट एड्रेस होगा, एक डेफिनेट, है ना, उसके गुण होंगे या ऑक्यूपेशन होगा, या उनके साथ हमारा संबंध जो है वो क्लियर होगा। अगर ये बातें सारी हमें क्लैरिटी से नहीं मालूम होती तो हम भगवान को याद नहीं कर सकते, है ना। हमें ये भी पता होना चाहिए वो क्या करते हैं, क्या नहीं करते, क्या देते हैं, क्या नहीं देते, या हमारा उनसे संबंध क्या है, या उनका पूरा परिचय नाम रूप एड्रेस के साथ जब तक हमारे पास नहीं है तो हम उन्हें याद नहीं कर सकते। और याद करने से हम उनके जैसे बनेंगे।
है ना। लेकिन हम आज तक कहते हैं हम भगवान को याद करते हैं या नाम लेते हैं, लेकिन मैंने नहीं देखा कि नाम लेते याद करते भी मनुष्य में परिवर्तन आता हो, है ना। परिवर्तन आता है। कई लोग जाते हैं गंगा में नहा के आ जाते हैं, दूसरे दिन आके पाप करना छोड़ देते हैं क्या, है ना। वही पाप करते हैं, वही दुख की दुनिया में रहते हैं, लेकिन परिवर्तन नहीं आता। लेकिन फिर भी हम कहते हैं कि हम जाते हैं या हम अपनी पद्धतियों को अपनाते हैं। तो अब हमें समझना है कि गीता में अगर ये कहते हैं कि तुम देह सहित देह के सर्व धर्मों संबंधों को भूल अपने को आत्मा समझ मुझे याद करो तो मैं तुम्हें तुम्हारे पापों से छुड़ा दूंगा, तो माना कहीं ना कहीं हमारी याद में प्रॉब्लम है ना, इसीलिए तो हमारे पाप नहीं छूट रहे या हमारे अंदर की जो स्थिति है वो परिवर्तन नहीं हो रही। तो कौन सी याद है? क्योंकि गीता में राजयोग की बात आती है, तो वो राजयोग क्या है जिससे हमारे अंदर के पाप विनाश होंगे और हमारे हम आत्मा जो है वो शुद्ध बन जाएंगे। तो उसके लिए पहले हमें परमात्मा को याद करने के लिए उनका संपूर्ण परिचय चाहिए। दूसरी बात है, आप देखो जैसे मैं अभी पीछे अम, एक बार क्या हुआ, एक साल पहले की बात है, पिछले साल की, मुझे किसी ने कहा आप गांधी जयंती पे प्रोग्राम कराना, ठीक है, तो आपको एक हाफ एन आवर या फोर्टी फाइव मिनट्स गांधी जी पर बोलना है। तो वैसे तो एज एन इंडियन गांधी जी के बारे में पता है, लेकिन इतना भी नहीं पता कि फोर्टी फाइव मिनट्स बोले। तो मैंने फिर उस पर बहुत रिसर्च की अपनी, कि बुक्स भी पढ़े और दूसरों की बातें भी सुनी और बहुत कुछ सुना। तो मैंने ऑलमोस्ट तीन चार दिन गांधी जी के बारे में बहुत कुछ पढ़ा। तो जब मैंने पढ़ा तो मैंने देखा तीन चार दिन बाद मेरे अंदर एक रियलाइजेशन, एक परिवर्तन था। जैसे मुझे ये भी रियलाइज़ हुआ कि एक इतना फ्रेल लुकिंग है ना, शरीर के रूप से कोई बहुत बड़े ऐसे स्ट्रॉन्ग व्यक्ति नहीं लगते थे, बिल्कुल पतले दुबले, लेकिन उनके अंदर कितनी कैरेक्टर की ताकत थी कि इतना बड़ा मूवमेंट उन्होंने अपने नेतृत्व में किया। और मैंने ये भी देखा कि सिंप्लिसिटी की वैल्यू या सिंपल लिविंग कैसी है, या अपने हाथ से काम करने की वैल्यू को भी मैंने समझा, या सेलिबेसी की बात है या वेजिटेरियनिज्म की बात है जो उन्होंने प्रमोट की। तो मुझे वो बातें बहुत इंस्पायर की उस टाइम पर कि हाँ देखो एक व्यक्ति ने इतना कुछ किया। तो मैं अपने मन में विचार करने लगी कि मैं चार दिन एक महात्मा की जीवन को पढ़ रही हूँ, है ना। मात्र चार दिन एक महात्मा, एक मनुष्य है ना, कोई ऐसे कोई आ, कोई फरिश्ता नहीं है, कोई कुछ नहीं है, बस एक मनुष्य है। उस मनुष्य की जीवन को मैं चार दिन पढ़ रही हूँ तो मेरे अंदर परिवर्तन है, रियलाइजेशन है। तो फिर जब हम भक्ति करते हैं या हम भगवान को इतने बार याद करते हैं तो हमारे अंदर परिवर्तन क्यों नहीं आता, है ना। तो हम एक इंसान को याद कर रहे हैं तो हमारे अंदर परिवर्तन आ रहा है, और हम भगवान को याद करते हैं तो परिवर्तन नहीं आता। ये बड़ा अमेजिंग है, है ना। या मैं इसको एक और तरीके से आपको इस प्रश्न को आपके सामने रखूंगी। आप देखो, हम लोग सुनते हैं कथाओं में कि रावण जो था वो बहुत बड़ा शिव भक्त था, और रावण ने बहुत तपस्या की, और रावण के अंदर इतनी भक्ति भावना थी कि वो पूरे पूरे दिन तपस्या में बैठे रहते थे, और रावण को शिव जी ने बहुत सारे वरदान भी दिए, है ना, और वो बहुत शक्तिशाली भी हो गया उन वरदानों से। लेकिन विचार करने की बात यह है, इतनी तपस्या करने के बाद भी रावण रावण ही रहा। इतनी भक्ति करने के बाद भी रावण के अंदर कोई परिवर्तन नहीं आया, है ना। तो बस हमें शक्ति मिल गई, बाहर से कोई शक्ति मिल गई, माना हम रावण ही रहें और ऊपर से शक्तिशाली हो जाएं तो दूसरे को और तंग करें, ऐसा। <laughs> तो हमारे अंदर हमारा जो कॉन्सेप्ट ऑफ शक्ति है उसको भी हमें थोड़ा सा रिविजिट करना पड़ेगा कि क्या शक्ति मतलब एक्सटर्नल पावर जिससे हम दूसरे को कंट्रोल करें, क्या इसको हम शक्ति कहेंगे, या शक्ति हम इसे कहेंगे कि मेरे अंदर इतनी शक्ति है कि दूसरा कोई मेरे पर प्रभाव न डाल सके, है ना, या मुझे क्रोधित ना कर सके, या मुझे परेशान ना कर सके, या मैं तंग हूँ या मैं अपसेट हूँ, वो स्थिति मेरी ना आए, वो शक्ति है। या शक्ति है कि मेरे अंदर दूसरे को कंट्रोल करने की पावर हो। आपके हिसाब से कौन सा ठीक है? पहला वाला कि मेरे अंदर शक्ति माना दूसरे को कंट्रोल करे, या दूसरा कि मैं अपने आप को अपनी स्टेबिलिटी में रख सकूं? कौन सी शक्ति होनी चाहिए? कौन कहते हैं पहला वाला, दूसरे को कंट्रोल करना? हाँ, दूसरा है ना, दूसरा वाला शक्ति है। लेकिन हम अपनी कथाओं में ये नहीं सुनते हैं कि ये शक्ति की परिभाषा है। हम हमेशा सुनते हैं कि दूसरे को कंट्रोल करने की पावर मिले। तो हम ये जो सारी मान्यताओं में आज तक चलते आए हैं उनको हमें अभी थोड़ा सा विचार कर कर देखना होगा कि हम भगवान से क्या चाहते हैं। क्या हम ये चाहते हैं कि भगवान आप आओ, मेरी परिस्थिति ठीक कर दो, या परिस्थिति को ठीक करने की मुझे पावर दे दो, या हम ये कहते हैं कि भगवान मुझे ऐसा बना दो कि मैं परिस्थिति के प्रभाव से बिल्कुल न्यारा रहूँ। परिस्थिति आए परिस्थिति जाए, मुझ पर उसका असर ना हो, है ना। और ये कब होगा? जैसे मैंने आपको एक दिन बताया ना कि कोई भी बात अगर आपके मन को प्रभावित नहीं करती तो वो आपके जीवन को प्रभावित नहीं कर सकती, है ना। तो अगर कोई भी बात हमारे आसपास आई और हमने उसे अपने मन को डिस्टर्ब नहीं करने दिया तो वो बात की पावर खत्म हो जाती है। तो हमें परमात्मा से वास्तविकता में क्या चाहिए? हमें चाहिए कि जो हम परमात्मा से योग लगाएं उससे हमारी आंतरिक स्थिति इतनी स्थिर हो जाए कि परिस्थिति आए परिस्थिति जाए, हम उस परिस्थिति के साथ ऊपर नीचे ना हो। अब मुझे एक बात बताइए, आज तक आपके जीवन में ऐसी कोई परिस्थिति आई है जो कभी बदली ना हो? ऐस, चाहे बद से बदतर हो जाए लेकिन बदलती तो है ना। कभी कोई भी सिचुएशन एक जैसी रहती है? कोई भी परिस्थिति एक जैसी रहती है? कभी नहीं रहती, हमेशा बदलती है, है ना। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ पर आती है? परिस्थिति के साथ हम बदल जाते हैं। अगर हम परिस्थिति आई और गई और उसके बीच अपने आप को स्थिर रख लें, ठीक रख लें, तो परिस्थिति का हम पर प्रभाव नहीं हुआ। और उसके बाद हमारे लिए ये इम्पोर्टेंट नहीं है कि परिस्थिति आई या गई। लेकिन हम क्या करते हैं, जैसे ही सिचुएशन आती है, हम अपना मनोबल इतना वीक है कि हम उस सिचुएशन के साथ ऊपर नीचे ऊपर नीचे होते रहते हैं। और उसके बाद हम उस सिचुएशन में जो अपना संस्कार बनाते हैं उसके कारण हम परेशान होते हैं। अभी आप ये कोरोना वायरस ले लो, ये कोरोना वायरस तो आज है, कल नहीं होगा, कल हो सकता है कुछ और हो, लेकिन ये तो नहीं रहेगा, है ना। कुछ समय के बाद ये ऑर्डिनरी हो जाएगा। अभी भी लोग कह रहे हैं इसका प्रभाव जो है वो वीक होने लगा है। तो परिस्थिति आती है, परिस्थिति परिवर्तन हो जाती है। लेकिन आपको पता है कि इस सिचुएशन में हमने जो संस्कार बनाए हैं, डरने का, चिंता करने का, भयभीत होने का, निराशावादी होने का, वो संस्कार हमारे साथ चलेंगे और आगे की प्रॉब्लम्स हमारा संस्कार क्रिएट करेगा, परिस्थिति नहीं।
तो हमारी प्रॉब्लम ये नहीं है कि सिचुएशन आएगी सिचुएशन जाएगी, वो तो आएगी और जाएगी, लेकिन वो जाने के बाद नई सिचुएशन कौन क्रिएट करता है? जो हमारा संस्कार बनता है ना उस सिचुएशन में, वो नई प्रॉब्लम के लिए जिम्मेवार होता है। जैसे अभी आप देखो जो सिचुएशन बदली, अब मैं आपको एक छोटी सी बात बताती हूँ। जिस दिन लॉकडाउन हुआ और हमें पता चला कि अब लोग सेंटर पर नहीं आएंगे, तो हमारे लिए भी एक सिचुएशन आई ना। लेकिन हमने क्या किया, हमने सोचा कि ठीक है विधि बदलेगी पर कार्य तो नहीं रुकेगा ना, तो ठीक है लोग फिजिकली नहीं आएंगे तो आप किस तरह से ज्ञान सुनाना है, तो हमने जूम की सेवा शुरू की। लॉकडाउन हुआ चाहे कुछ भी हुआ, हमारी दिनचर्या में और हमारी मनचर्या में कोई परिवर्तन नहीं आया। दिनचर्या और मनचर्या, हमारा उठने का समय है सुबह साढ़े तीन बजे, और क्योंकि हम अभी भी जूम पर क्लासेस कराते हैं, सुबह पाँच बजे हम मुरली के रिकॉर्डिंग करते हैं और साढ़े सात बजे मॉर्निंग में अभी भी जूम पे क्लास कराते हैं, तो हमारी वो जो दिनचर्या है वो अपसेट नहीं हुई। हम, हम जितने समय से ये सारी परिस्थिति आई वो दिनचर्या को हमने मेंटेन किया। इसके बाद मनचर्या को भी मेंटेन किया कि चाहे ही बाहर कैसी भी परिस्थिति है, अब तो और ही आत्माओं को शांति खुशी चाहिए, तो उसके लिए हमें अपने मन को कैसा रखना है, बिल्कुल उमंग उत्साह में, शांति में, खुशी में। तो ना मनचर्या अफेक्टेड हुई ना दिनचर्या अफेक्टेड हुई। जब ये दोनों चीज़ें अफेक्टेड नहीं हुई तो जीवन कैसे अफेक्टेड होगी, है ना। इसीलिए हम वेट नहीं कर रहे हैं कि वायरस जाएगा तो ये बदलेगा तो ये बदलेगा। हाँ, अगर वो बदलेगा तो फिर उस हिसाब से कार्य करेंगे, लेकिन कार्य किसी भी परिस्थिति में करने की अपनी एबिलिटी को तो नहीं खोया है। अब आप मान लीजिए जिन लोगों ने क्या किया, देर से उठने की आदत बना ली या पड़े रहने की या टू मच टीवी वॉचिंग या इंटरनेट वॉचिंग की आदत बना ली, या मन में बुरे बुरे ख्याल लाना, भय लाना, चिंता लाना, ये वाले संस्कार बना लिए। अब कल को यदि नॉर्मल फंक्शनिंग होने भी लगे तो ये जो आत्माएं हैं जिन्होंने ये संस्कार बनाए हैं, क्या ये आज की दुनिया में फिर सरवाइव करने का पोटेंशियल रखते हैं, है ना। तो आगे की प्रॉब्लम किससे क्रिएट होगी? हमारे संस्कारों से, और फिर संस्कार से फिर सृष्टि बनेगी। जब हम लो एनर्जी विचार रखेंगे, हमारी स्थितियां लो होंगी, तो आगे की दुनिया की स्थिति भी उस हिसाब से क्रिएट होगी।
इसीलिए परिस्थिति को पावरलेस बनाने के लिए हमें क्या करना है, अपनी स्थिति को ठीक रखना है। वो शक्ति हमें भगवान से चाहिए, परिस्थिति को कंट्रोल करने की शक्ति नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि परिस्थिति एक नहीं है, अनेकों हैं। एक को कंट्रोल करेंगे दूसरी आ जाएगी, दूसरी को कंट्रोल करेंगे तीसरी आ जाएगी, है ना। तो कब तक आप अपनी वो शक्तियों को उसमें लगाते रहेंगे? तो परिस्थिति के प्रभाव से मुक्त रहे हमारा मन, हमारा तन नहीं, हमारा जीवन नहीं, हमारा मन, वो जो शक्ति है वो हमें राजयोग से मिलती है। इसी को कहते हैं कि भगवान को याद करने से हमारे विकर्म विनाश हो जाते हैं, क्योंकि विकर्म विनाश होना माना हम पर परिस्थिति का प्रभाव नहीं पड़ता है। और जब परिस्थिति का प्रभाव नहीं पड़ेगा तो हमारी अवस्था ऊपर नीचे नहीं होगी, ठीक है ना। तो अब परमात्मा को याद करने के लिए हमें क्या चाहिए? हमें उनका फुल परिचय चाहिए, उनके साथ संबंध का अनुभव चाहिए, और जिससे संबंध होता है उसको हम याद करते हैं तो हम उसके जैसे बन जाते हैं। जैसे अगर आपके पिताजी हैं, है ना, और उनसे आपका संबंध है, आपको पता है वो आपके पिताजी हैं, मान लो बहुत बड़ी पोजीशन में है, है ना, मान लो चीफ मिनिस्टर हैं आपके स्टेट के, तो आप जैसे ही याद करेंगे आपको ऐसा लगेगा मैं ही चीफ मिनिस्टर हूँ, है ना। क्यों? क्योंकि उनकी स्थिति आपकी स्थिति बन जाएगी, है ना। संबंध के आधार से जब याद की जाती है तो जिसको हम याद करते हैं हम उसके जैसा ही फील करने लगते हैं, क्योंकि हमें लगता है हम उसी के तो है ना, तो उसके गुण हमारे गुण हैं। अब ऐसे ही आप देखो उल्टा भी होता है, जैसे कि अगर मेरे पिताजी हैं और वो डायबिटीज़ है, डायबिटिक है, है ना, तो जैसे ही मैं याद करती हूँ कि वो मेरे पिताजी हैं और वो डायबिटिक है, तो मेरे अंदर भय आएगा कि मुझे डायबिटीज़ तो नहीं हो जाएगी, है ना। तो क्यों? क्योंकि संबंध के आधार से याद करने से हमें ऐसा लगता है हम उन्हीं के जैसे हैं, तो उनके जीवन में जो कमजोरियां हैं या जो अच्छाइयां हैं वो दोनों हमारे प्र-, प्रवृत्ति का हिस्सा या हमारी नेचर का हिस्सा बहुत इमीडिएटली बन जाती है। तो परमात्मा से संबंध रखने से, परमात्मा का बच्चा स्वयं को अनुभव करने से हम उनके गुणों को अपने गुणों में लाते जाएंगे और उनके जैसे बनते जाएंगे। और जब हम उनके जैसे बनते जाएंगे तो फिर वो कैसे हैं? वो तो सुख दुख से न्यारे हैं ना, मान अपमान से ऊपर हैं, तो ऐसे ही हम भी बनते जाएंगे। लेकिन उसके लिए हमें पहले ये समझना होगा कि हमारा संबंध एक उन्हीं से है। अभी भी आप देखो, जैसे आप समझते हो कि आपका संबंध आपके बच्चे से है, अब बच्चा दुखी है तो बच्चे की स्थिति आपकी स्थिति बन जाती है ना।
है ना। या आप समझते हैं कि फाइना आपका जो संबंध है पति से है, अब पति का अगर धन ऊपर नीचे हो रहा है तो आपको भी गरीब फील होने लगता है ना कि भाई मेरे अंदर मेरी भी फाइनेंशियल स्टेटस ऊपर नीचे है। क्यों? क्योंकि संबंध के आधार से उनकी स्थिति आपकी स्थिति बनती जाती है। अगर पत्नी का अपमान हुआ तो पति को भी अपमानित महसूस होता है। क्यों? क्योंकि उनकी स्थिति हमारी स्थिति बनती है संबंध के आधार से। तो पहले तो हमें ये समझना है कि परमात्मा का पूरा परिचय क्या है, फिर हमें उनके साथ संबंध का अनुभव करना है, उसको एस्टैब्लिश करना है। वर्तमान समय में हम परमात्मा के साथ संबंध अनुभव नहीं करते हैं। करते हैं? आपको ऐसा लगता है कि मैं भगवान का बच्चा हूँ या भगवान की बच्ची हूँ, इतना नशा या खुशी या वो जो हमारे अंदर वो इंटॉक्सिकेशन या वो स्वमान रहता है कि हम भगवान के हैं, वो संबंध का अनुभव हमें किसी को भी नहीं होता है। इसलिए ये जो मेडिटेशन है इसमें हमें संबंध को सोचना पड़ता है और फिर अनुभव करना पड़ता है। आप जीवन में संबंध कैसे बनाते हैं वैसे भी? जैसे जिनको आज आप अपना बच्चा कह रहे हैं या पति कह रहे हैं या पत्नी कह रहे हैं, वो तो कोई आपको जन्म से नहीं मिले थे ना? जन्म से मिले थे? हाँ, नहीं मिले थे ना। फिर वो जब आपके जीवन में आए तो आपका संबंध कैसे बना? हाँ, याद कर करके बना ना। जैसे शुरुआत में जब शादी हुई तो आपको एक दूसरे के बारे में सोचना नहीं आता था या ध्यान नहीं रखना आता था। फिर सब कहते थे अरे अब तुम्हारी शादी हो गई है, अब तुम उनका ध्यान रखो, वो तुम्हारे बारे में सोचते हैं, तुम्हें उनके बारे में सोचना पड़ेगा, उनको जो अच्छा नहीं लगता वो नहीं कर सकते, ऐसे नहीं चलता है, इस तरह से तो रिश्ता नहीं निभेगा। तो जब बोलते गए सभी कि वो आपके हैं, वो आपके हैं, आपको उनके जैसा बनना है या उनके साथ आपका संबंध है, तो धीरे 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 हमने वो संबंध बनाया, राइट? और अब बनाने के बाद हम कहते हैं हम सात जन्मों के साथी हैं, है ना? क्यों? क्योंकि हमें याद आने लगा है कि हो सकता है हम पहले भी एक दूसरे के साथ रहे होंगे, मिले होंगे। ऐसे ही आज वर्तमान समय में हम परमात्मा के साथ संबंध का अनुभव नहीं करते हैं, लेकिन जैसे जैसे आप स्मृति के आधार से वो संबंध बनाते जाएंगे तो धीरे धीरे आपको याद आता जाएगा, अरे ये वही तो है, मेरे जन्म जन्मांतर के साथ ही आत्मा का एक ही सर्व संबंधी परमात्मा ही तो है। तो वो स्मृति कब आएगी? जब आप बार बार उस संबंध को बनाएंगे। लेकिन पहले परिचय की बात आती है। आज मैं सिर्फ एक चीज का परिचय दूंगी, वो है परमात्मा का रूप।
नाम, रूप, एड्रेस, क्वालिफिकेशन है ना, और ऑक्यूपेशन और संबंध है ना। आज हम पहले रूप को समझेंगे। अब आपको क्या लगता है कि परमात्मा का रूप क्या होगा, परमात्मा कैसे दिखते होंगे? लेकिन उससे पहले भी हमें एक प्रश्न का जवाब लेना है। अगर मैं दो स्टेटमेंट्स कहती हूँ, परमात्मा कौन है, दूसरा है परमात्मा क्या है, दोनों में कौन सा प्रश्न ठीक है? पहला परमात्मा कौन है पूछना ठीक है, या दूसरा परमात्मा क्या है पूछना ठीक है? फर्स्ट या सेकंड? हाथ उठा के बताइए, फर्स्ट या सेकंड? परमात्मा कौन है पूछना ठीक है, परमात्मा क्या है पूछना ठीक है? हाँ, सेकंड क्या है ठीक है, ओके। <laughs> अच्छा, अब आप एक आत्मा है, मैं पूछूं आप क्या हैं, ठीक है ये प्रश्न? अरे आप क्या है, तो आप कहेंगे मैं कोई चीज हूं क्या, आप क्या है क्या है क्या लगा रखा है, है ना? तो क्या है नहीं है ना, आप कौन है। तो समझ आ रहा है कि आत्मा कोई वस्तु नहीं है, आत्मा बीइंग है, आत्मा चैतन्य शक्ति है, है ना। वो आत्मा के लिए कौन यूज होता है? शरीर क्या है? शरीर चीज है। शरीर में कौन है? निवास करने वाली आत्मा, वो बीइंग है, जिसके लिए हम कहते हैं आप कौन हैं। ठीक है, तो आत्मा कोई चीज नहीं है, आत्मा वो चैतन्य सत्ता है, जिसको, जिसके लिए हम कहते हैं आपका परिचय दीजिए, है ना। अभी आप पहले जब आपको कहते थे अपना परिचय दीजिए, तो आप कहते थे मैं फलाने नाम का हूँ, मैं यहाँ रहता हूँ, मैं ये करता हूँ। अब आपको पूछेंगे आपका परिचय क्या है, तो आप कहेंगे मैं एक आत्मा हूँ, मैं शांत स्वरूप हूँ, प्रेम स्वरूप हूँ, सुख स्वरूप हूँ। लेकिन आप कौन है का आंसर कौन देता है? आप आत्मा देते हैं। और आप वो चैतन्य कॉन्शियस बीइंग है, जिसके लिए कौन शब्द यूज होता है। आप कोई चीज नहीं है। एक चीज में और एक चैतन्य शक्ति में क्या फर्क होता है? दो शब्द है, जड़ और चेतन, है ना। तो जड़ सत्ता में और चेतन सत्ता में क्या फर्क होता है? जड़ विचार क्रिएट नहीं कर सकता, भावनाएं क्रिएट नहीं कर सकता, लेकिन चैतन्य अपनी सोच और भावनाएं क्रिएट करता है।
ना। जैसे आप देखो पौधे हैं, पौधे भी आप वाइब्रेशन जो क्रिएट करेंगे ना वो कंज्यूम करेंगे। जैसे कहते हैं ना कि अच्छे माहौल में यदि पौधे रखे जाएं तो उनकी ग्रोथ अच्छी होगी, तो वाइब्रेशन रिसीव करते हैं लेकिन क्रिएट नहीं कर सकते। आप पौधों का स्कूल बनाकर सिखा सकते हैं, आप ठीक से सोचो, अच्छी भावनाएं क्रिएट करो, समझेंगे वो? हाँ, नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि वो क्रिएट नहीं कर सकते, वो कंज्यूम कर सकते हैं। आप उनको अच्छे माहौल में रखेंगे, वो उस वाइब्रेशन में अच्छा ग्रो करेंगे। लेकिन क्रिएट करना, सोच और भावनाएं क्रिएट करना, ये पावर चैतन्य शक्ति में होती है। आज आत्मा भी कैसी होगी? पौधों की तरह हो गई है ना, आत्मा भी जड़ हो गई। आत्मा भी कहती है अच्छा माहौल होता है ना तो मैं खुश रहती हूँ, ये सारे जो अशांति फैलाते हैं ना तो मुझे भी दुख होने लगता है या मैं भी अशांत हो जाती हूँ। तो आप कोई पौधा थोड़ी है, आप तो चैतन्य शक्ति है ना। अगर कोई दुखी भी है, कोई अशांत भी है, कोई शोर भी कर रहा है, तो भी आप अपनी सोच और भावनाएं चूज कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं, है ना। कैसे भी माहौल में आप अपनी एनर्जी फील्ड को क्रिएट कर सकते हैं, ये आपकी चैतन्यता है। इसीलिए तो आजकल लोग कहते हैं ना, ये आत्मा मर गई है आज। तो आत्मा मर गई मतलब आत्मा तो अजर अमर अविनाशी है ना, लेकिन आत्मा मर गई माना आत्मा भूल गई है कि उसकी पावर क्या है, कि वो किसी भी माहौल में अपनी सोच और भावना क्रिएट कर सकती है, है ना। आजकल क्या कहते हैं, जब डिप्रेशन होता है तो लोग कहते हैं ना, मैं बिल्कुल कुछ भी अच्छा सोच नहीं पा रही हूँ, है ना। तो बार बार कहोगे सोच नहीं पा रही हूँ, सोच नहीं पा रही हूँ, तो सोचने लगोगे क्या? तो बार बार अपने को कहो मैं क्यों नहीं सोच सकती, मैं बहुत अच्छा सोच सकती हूँ, है ना। तो आप अपने को उस चीज़ से बाहर निकाल सकते हैं, लेकिन हम अपनी जो पावर है उसको छोड़ देते हैं। अगर आप ही अपनी पावर को छोड़ देंगे कि मैं अपनी सोच और भावना क्रिएट नहीं कर सकती, तो दूसरा कोई कैसे आपकी सोच और भावना को ठीक करेगा? नहीं कर सकता ना। तो परमात्मा भी कोई जड़ सत्ता नहीं है, परमात्मा भी चैतन्य है। आप लोग भगवान के गायन में क्या कहते हैं? सत चित आनंद। सत चित आनंद, चित्त माना चैतन्य है ना। तो चैतन्य आत्मा है, परमात्मा भी हमारी तरह एक आत्मा है, पर उनमें और हम में एक छोटा सा फर्क है। हम जन्म मरण में आकर अपनी एनर्जी डिप्लीट कर लेते हैं, उनकी एनर्जी डिप्लीट नहीं होती। इसीलिए हम जैसे सात गुणों से बने हैं ना, ज्ञान, पवित्रता, शांति, प्रेम, सुख, आनंद और शक्ति, वो परम आत्मा इन गुणों के सागर हैं। इसीलिए आप भगवान का गायन कैसे करते हैं? ज्ञान के सागर, पवित्रता के सागर, सुख के सागर, शांति के सागर, प्रेम के सागर, सर्वशक्तिवान। तो परमात्मा भी कोई और नहीं है, हमारी ही तरह एक आत्मा है। हम जैसे सोचते हैं, अपनी फीलिंग्स क्रिएट करते हैं, परमात्मा भी करते हैं। बाकी हम बॉडी में हैं, वो बॉडी में नहीं है, पर वो भी हमारी तरह सोच और भावना क्रिएट करते हैं। तो परमात्मा क्या नहीं है, परमात्मा कौन है? और मुझे एक बात बताओ, जो चैतन्य है क्या वो हर जगह हो सकता है? जो जड़ है, जैसे हवा है, एक्सक्यूज मी, तो हवा हर जगह हो सकती है, राइट? लेकिन आप हैं, आप तो एक जगह हो सकते हैं ना फिजिकली। हाँ, आप बुद्धि से कई जगह जा सकते हैं, लेकिन फिजिकली तो आप एक ही जगह हो सकते हैं। तो परमात्मा भी अगर चैतन्य है तो क्या वो सर्वव्यापी हो सकते हैं, सब जगह हो सकते हैं? और अगर वो सब जगह है और वो प्रेम शांति के सागर है, तो सब जगह प्रेम शांति क्यों नहीं है? समझ आई बात? तो जो चैतन्य है वो हर जगह कैसे हो सकता है? जो जड़ है वो तो हर जगह हो सकता है, हवा हर जगह हो सकती है, लेकिन जो चैतन्य सोचने अनुभव करने वाली एक शक्ति है वो तो एक ही जगह होगी ना। हाँ, बुद्धि से वो हर जगह जा सकते हैं, जैसे सूर्य है, सूर्य हर जगह हो सकता है, सूर्य की फिजिकल स्टेट एक जगह होगी, लेकिन उनकी किरणें हर जगह हो सकती हैं, लेकिन सूर्य हर जगह तो नहीं हो सकता ना, वो तो एक जगह होगा। ऐसे ही परमात्मा का भी एक निवास स्थान है। हम लोग वैसे भी कहते हैं ना, ऊंचा उनका नाम है, ऊंचा उनका काम है, ऊंचा उनका धाम है, लेकिन फिर हम कहते हैं वो हर जगह है। तो परमात्मा हर जगह है, ये एक ब्यूटीफुल आइडिया है जो हमने कहीं क्रिएट किया और एक दूसरे को दिया, लेकिन परमात्मा हर जगह नहीं है, परमात्मा एक जगह है।
और वो एक जगह कौन सी है वो हम समझेंगे। तो पहले हम समझते हैं कि परमात्मा एक चैतन्य शक्ति है, वो एक बीइंग है, वो कौन है, क्या नहीं है। उसके बाद गुण क्या है, वो ज्ञान, पवित्रता, शांति, प्रेम, सुख, आनंद, शक्ति के सागर है। और वो हर जगह नहीं है, वो एक जगह है, वो सर्वव्यापी नहीं है। इन बातों पर आप विचार करो, है ना, क्योंकि सबसे बड़ी बात है हम लोग आज तक जो भी सुनते आए हैं उसको हाँ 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 करते आए हैं, है ना। हमारे अंदर एक बहुत सुंदर कला है, आपको पता है क्या? दो कॉन्ट्राडिक्टरी आइडियाज़ को अपने ब्रेन के दो साइड में रखना और दोनों का कुछ ना करना। तो कोई कहेगा भगवान एक है, हाँ, भगवान अनेक है, हाँ, करना तो कुछ है ही नहीं, मुझे क्या मतलब हो, एक है अनेक है कुछ भी है। लेकिन अब आपको योगी बनना है तो आपको विचार करना पड़ेगा आपको कौन सी बात ठीक लगती है। तो परमात्मा एक है, वो एक जगह है, वो सर्वव्यापी नहीं है, वो कोई चीज़ नहीं है, वो एक चैतन्य शक्ति है, हमारी ही तरह है, सोचने अनुभव करने वाली चैतन्य सत्ता। और हम जन्म मरण के चक्र में आते हैं तो हम प्रेम स्वरूप से, है ना, घृणा स्वरूप बन जाते हैं या शांत स्वरूप से अशांत स्वरूप बन जाते हैं। लेकिन वो जन्म मरण के चक्र में नहीं आते तो सदा सागर रहते हैं, शांति के सागर, सुख के सागर, ज्ञान के सागर, प्रेम के सागर, शक्ति के सागर। ठीक है, इस पर आप विचार करना, कल हम और बातें समझेंगे। ओम शांति। अच्छा, क्वेश्चन है उसको ले लेती हूँ। Soul is not destroyed but is it created? नहीं, it is not created also. ठीक है दीदी, मेरे पापा बहुत ज़्यादा न्यूमरोलॉजी एस्ट्रोलॉजी में बिलीफ रखते हैं। मुझे इस Rajyoga Meditation के कोर्स से ज्ञान मिला है, आत्मा अपना भाग्य अपने पास्ट और प्रेजेंट के कर्मों सब टोटल से बनाती है। राइट, इसमें हम किस डेट किस समय बॉर्न हुए, क्या ये मैटर करता है? कोई पंडित बता देते हैं इसका समय ठीक नहीं चल रहा, ये उपाय करवा ले, तो वही करवाते हैं मुझसे। मैं उन्हें मना भी नहीं कर पाती और समझा भी नहीं पाती। ठीक है, आप देखो जैसे ना, मान लो आज आप डॉक्टर के पास गए और डॉक्टर ने आपके सारे बॉडी के स्टैटिस्टिक्स चेक किए और आपको कहा कि आप जिस तरह से अपनी लाइफस्टाइल चला रहे हैं आप बस दस साल और जिन-, और ज़िंदा रहेंगे, है ना, क्योंकि आपने अपनी हेल्थ बहुत ख़राब कर ली है।
अब आप उस डॉक्टर की बात लेकर आए और आपने कहा मैं तो दस ही साल जीऊँगी ना, तो मैं अब और बेड पे पड़ी रहूँगी, अब कुछ भी नहीं करूँगी और अपनी हेल्थ का बिल्कुल ध्यान नहीं रखूँगी। डॉक्टर ने तो कहा है ना दस साल ही जीऊँगी, तो दस साल से ज़्यादा तो हो नहीं सकता। तो आपने क्या किया, उनकी भविष्यवाणी को लेकर सत्य बनाया। लेकिन अगर आपने वो बात सुन ली और आपने कहा अच्छा डॉक्टर के हिसाब से मेरी जो करंट लाइफस्टाइल है उसमें मैं दस साल जीऊँगी, तो मैं अपनी लाइफस्टाइल बदल देती हूँ, है ना। मैं देखती हूँ कि क्या बात है, क्या मैंने ऐसा किया है जिस कारण से मेरी लाइफ एक्सपेक्टेंसी इतनी लो है, तो मैं उस चीज़ को ठीक करती हूँ, मैं अपनी लाइफस्टाइल को ठीक करती हूँ, मैं दस क्यों, मैं सौ साल जीऊँगी और मैं डॉक्टर को चैलेंज करूँगी, ठीक है। ऐसे ही एस्ट्रोलॉजी जो होती है वो आपके जब तक आप पैदा हुए, जब आप जिस दिन आप पैदा हुए ना, तो आप पिछले कर्मों का जो हिसाब किताब लेकर आए उसके हिसाब से आपकी जन्म पत्री बनी है। लेकिन आपके पास वर्तमान कर्मों का एक बहुत पावरफुल टूल है। अगर आप पिछले कर्मों के हिसाब किताब को लेकर सोचे मेरे साथ तो यही होने वाला है, तो आप उनकी भविष्यवाणी को सत्य करेंगे। और दूसरी बात है, कोई एक्सटर्नल उपाय से आपका भाग्य नहीं बदल सकता। अगर आपकी एस्ट्रोलॉजी में कुछ ऐसा लिखा भी है कि ये घटना है, ये ऐसा है, अगर आप उस बात को अपने मन को प्रभावित नहीं करने देंगे और उसके अगेंस्ट अलग कर्म करेंगे, तब जाकर आपका भाग्य बदलेगा। और अगर आप किसी ऐसे व्यक्ति के साथ हैं जो इन चीज़ों में बहुत बिलीव करते हैं, तो आप हो सकता है कि आप उस परिस्थिति में नहीं कि आप प्रोटेस्ट करें कि मैं नहीं जाऊंगी या ये स्टोन नहीं पहनूंगी या ये चीज़ नहीं करूंगी, तो आप पहने, लेकिन आप मेंटली इन्वॉल्व नहीं हो उसमें। वो जो कहते हैं ना, वो स्टोन की तरह पहना है, आप अंगूठी की तरह पहन लो, है ना। आप उसमें नहीं जाओ कि इससे ग्रह ठीक हो रहे हैं या वो हो रही है, उसके साथ जो स्टोरी वो दे रहे हैं ना, उस स्टोरी को आप नहीं लो, बस उस गहने को ले लो और पहन लो, ठीक है। तो ये जो चीज़ है, तो एक्सटर्नल चीज़ों में जब हम ऐसे सिचुएशन में होते हैं ना जहाँ पर कोई कोई चीज़ करने पर मजबूर होता है, तो करें, लेकिन उसमें मेंटली इन्वॉल्व नहीं हो। Okay, I have been practicing small meditations every day since last two weeks or so as directed by you. It is very difficult to see the small white light, but when I sit for a little long, I feel a little heaviness in the center of my head and vibrations in the hands. Lots of thoughts come to my mind. Is this okay? देखो क्या है ना कि आपको कुछ देखना नहीं है, आपको विचार करना है कि मैं एक आत्मा हूँ। और विचार करते हुए जो जैसे आप विचार करते हो ना कि मेरी परिस्थितियाँ ठीक नहीं हैं या मेरे शरीर की तबीयत ठीक नहीं है, तो विचार से फीलिंग आती है। ऐसे ही आप जब विचार करोगे मैं एक आत्मा हूँ, कितनी हल्की हूँ, कितनी सुंदर हूँ, कितनी शांत हूँ, तो उन विचारों के आधार से आप फीलिंग क्रिएट करोगे। Thoughts lead to feelings. और जब हम मेडिटेशन करते हैं ना, कोई स्ट्रिक्ट होकर नहीं बैठना होता है, बहुत हल्के ढीले शरीर में बैठकर जैसे आप चलते फिरते दुनिया के विचार करते हो ना, ऐसे ही ये एक स्वचिंतन है। वहाँ चिंता करते हैं, यहाँ चिंतन करते हैं, बस यही विधि है। कोई उसमें भारी नहीं होना होता, कोई फोकस करके कुछ देखने की कोशिश नहीं करनी होती, ये एक अवेयरनेस में बैठने वाली बात है, ठीक है। How to maintain self discipline? I get up at 5 in the morning but I am unable to follow it regularly. हाँ, तो सेल्फ डिसिप्लिन के लिए सिर्फ एक चीज़ इम्पोर्टेंट नहीं होती है। आप अगर पूरे पिछले दिन लाइट नहीं रहेंगे या टाइम से सोएंगे नहीं तो आप 5 बजे कैसे उठेंगे, है ना। तो आपको जैसे हमें पता है ना कि हमें सेल्फ डिसिप्लिन में रहना है, तो हम किसी भी बात का बोझ अपने अंदर नहीं रखते, है ना। कोई भी बात हुई, छोटी बड़ी, उसको इमीडिएट let go कर दो, क्योंकि उसका असर कल की नींद पर आएगा, है ना। और टाइम से सोना और खाली होकर सोना, जब सोए ना तो परमात्मा को वो सारी बातें दे दें जिसका आपके पास कोई उपाय नहीं है, और मन को खाली करके सो। ये सारी विधियां हम आपको सिखाएंगे, ठीक है। कॉन्फिडेंस लो है, क्या करूं, है ना। कॉन्फिडेंस लो है, ये आपकी सोच है। अगर आप अपने को बार-बार कहेंगे मुझे क्या कमी है, मेरा क्या कौन, क्यों कॉन्फिडेंस लो है, मेरे को क्या ऐसी बात है जिसके कारण मुझे समझना चाहिए मेरा कॉन्फिडेंस लो रहे, तो उस सोच को सोच से ही परिवर्तन करना पड़ेगा। मैं आपको एक छोटी सी बात बताती हूँ। दुनिया में ऐसी कोई दवाई नहीं है, ऐसा कोई मोटिवेशनल स्पीकर नहीं है, कोई भी नहीं है जो आपकी सोच को बदल सके। एकमात्र आप हैं जो अपनी सोच को बदल सकते हैं। और पहले तो ये बोलना बंद करें मेरा कॉन्फिडेंस लो है, लो है, लो है। मैं आपको एक बात बताती हूँ, एक छोटा बच्चा मेरे पास आया था, मुझे कहता है कि दीदी मेरे को सोशल एंजाइटी है।
मैंने कहा वो क्या होता है? तो मुझे कहते मुझे ना भीड़ में जाने से बहुत घबराहट होती है। मैंने कहा ये आपको किसने बताया ये सोशल एंग्जाइटी होती है? तो कहती है मम्मी किसी के पास लेकर गई थी, वो मुझे बता रहे थे कि आपको ये जो बीमारी है इसका नाम सोशल एंग्जाइटी है। तो मैंने कहा आपको तो बहुत प्राउड फील हो रहा होगा कि आपको एक इतनी फैंसी बीमारी है। तो बहुत हंसा, है ना। तो आजकल क्या हो गया है कि हमारे को ना अपने अंदर भी ये भी एक नया देह अभिमान है कि मुझे ये एंग्जाइटी है, मुझे वो एंग्जाइटी है, और हम बोल बोल कर अपने आप को जैसे ना, अ, त-, हमारे, हमारा मन तो एक तथास्तु मशीन है ना, जो बोलते जाएंगे वो तथास्तु होता जाता है। तो हमको वरदान दो, हमेशा कहो मेरा कॉन्फिडेंस बहुत हाई है, मेरे जैसा दुनिया में कोई भी नहीं है। क्यों अपने को ऐसे संकल्प देने और ऐसी सृष्टि बनानी है, है ना। भगवान को देखा जा सकता है या नहीं? भगवान को देखा जा सकता है, लेकिन हर चीज़ को देखने की विधि अलग है। जैसे आप देखो, अगर मैं कहूँ कोरोना वायरस को देखा जा सकता है, तो हाँ देखा जा सकता है। किसमें? जब वो अंदर प्रवेश करता है तो जो असर होता है उस पे दिखाई देता है, है ना। तो ऐसे ही भगवान को अपने जीवन में कैसे देखा जाता है, उसके असर से। और जैसे आ, वो बैक, बैक्टीरिया या वायरस जो है वो माइक्रोस्कोप से देखे जाते हैं, ऐसे ही भगवान को देखने के लिए हमें दिव्य दृष्टि मिलती है। जैसे कि हम भगवान को समझ के आधार से देख सकते हैं, अनुभव कर सकते हैं, और प्लस वो जब हमारे जीवन में हम उनसे योग लगाते हैं तो जो जीवन में परिवर्तन आता है उसमें वो नज़र आता है, है ना। अब अगर मैं आपको कहूँ वायरस दिखाई तो देता नहीं है तो है कैसे, तो फिर कौन मानेगा उसको, है ना। क्योंकि वो कहेंगे नहीं नहीं, जब शरीर में आता है तो खराश होती है, बुखार होता है। तो ऐसे ही जब भगवान हमारे जीवन में आते हैं तो मुस्कान आती है, शांति आती है, खुशी आती है। इससे पता चलता है भगवान आए हैं और भगवान की प्रवेशता हमारे जीवन में हुई है। तो हर चीज़ को देखने की विधि अलग होती है, एक ही विधि से हर चीज़ को नहीं देखा जाता। ठीक है, ओम शांति। चलिए थोड़ी देर परमात्मा की याद में बैठते हैं। शांत होकर बैठे, और अनुभव करें, मैं आत्मा इन दो आंखों से दिखाई नहीं देती, पर भ्रिकुटी पर बैठ इस पूरे शरीर को चलाती हूँ। मुझे ज्ञान मिला है कि मेरा स्वरूप एक सितारे की तरह है। दोनों आंखों के पीछे बैठा मैं सितारा अपनी सोच की शक्ति से इस पूरे शरीर को चलाती हूँ। मैं कुदरत का एक वंडर हूँ, कितनी शक्तिशाली हूँ पर नजर नहीं आती। समझ के आधार से स्वयं को अनुभव करती हूँ कि मैं दोनों आंखों के पीछे बैठी हूँ। मेरे प्यारे पिता, परम पिता परमात्मा भी नजर नहीं आते, पर जैसे ही उनके बारे में सोचती हूँ मेरा बुद्धि योग उनसे लग जाता है। ऐसे अनुभव होता है कि वो प्रेम के सागर मेरे आसपास है। परमात्मा की प्रेम की किरणें मुझे चारों ओर से घेरे हुए हैं। मैं जैसे किरणों के कवच के बीच बैठी हूँ। इस प्रेम के कवच के अंदर मैं आत्मा बहुत सुरक्षित, बहुत शक्तिशाली, बहुत निश्चिंत अनुभव कर रही हूँ। कुछ देर परमात्मा की इस उपस्थिति को अनुभव करें। ओम शांति।